जय हिंद aspirants, this is Zaheer and welcome back to SSBCrackExams. Emergency ये हिंदुस्तान में एक ऐसा कॉन्सेप्ट है या फिर एक ऐसा प्रोविजन है जो बहुत ही डिस्कस्ड है और थोड़ा बहुत कंट्रोवर्शियल भी है। तो आज के इस लेक्चर में मैं आपके साथ ए टू जेड Emergency के कॉन्सेप्ट, प्रोविजंस, कितने टाइप ऑफ emergencies है और उन्हें कब प्रोक्लेम किया जा सकता है, कैसे रिवोक किया जा सकता है, उन सभी के बारे में ए टू जेड डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। तो आइए लेक्चर को शुरू करते हैं। अब देखिए, सबसे पहली बात, Emergency लगाई कब जाती है? आपातकालीन स्थिति जब हम कहते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट सी चीज जब क्राइसिस सिचुएशन यहाँ पर होता है। सो, जब क्राइसिस का सिचुएशन यहाँ पर होता है तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के हाथ में ये पावर्स दिए गए हैं कि वो सिचुएशन ऑफ Emergency को प्रोक्लेम कर सकते हैं। अब देखिए, सिचुएशन ऑफ Emergency जो है वो प्रेसिडेंट रैंडमली प्रोक्लेम नहीं कर सकते, कैबिनेट उन्हें एडवाइस देता है। अब देखिए, इंडिया में डी फैक्टो रूलर जो है वो प्राइम मिनिस्टर और उनका कैबिनेट ही है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो डी ज्योर लीडर है या फिर डी ज्योर रूलर आप उन्हें कह सकते हैं, यानी कि पूरा का पूरा कामकाज का डायरेक्शंस प्रधानमंत्री और उनके कैबिनेट से ही आता है, प्रेसिडेंट बस उन्हें फॉलो करते हैं। और जब यहाँ पर कैबिनेट की एडवाइस आने पर प्रेसिडेंट प्रोक्लेम करते हैं Emergency को, तो कई सारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को यहाँ पर ओवर रूल किया जा सकता है। One of the most important among them is fundamental rights. बिल्कुल एक आम नागरिक के मौलिक अधिकारों को भी यहाँ पर ओवर रूल किया जा सकता है, उन्हें विथहोल्ड किया जा सकता है। अब थोड़ा बहुत मैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन की बात करूं, किताब में जो प्रोविजन है उसकी बात करूं, तो Part 18 ऑफ द इंडियन Constitution आप देख लें, Article 352 से लेकर Article 360, ये सभी आर्टिकल्स Emergency से ही डील करते हैं। अब Emergency सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है, स्टेट गवर्नमेंट का इससे कुछ लेना देना नहीं है, खासकर जब कोई भी अबनॉर्मल सिचुएशन आता है उसे इफेक्टिवली डील करने के लिए। अब यहाँ पर रैशनैलिटी यही बताई गई है कि किस लिए Emergency लगाई जा सकती है। बस ये कहकर के क्राइसिस है, किस तरीके का क्राइसिस? क्राइसिस ऐसा होना चाहिए कि भाई हिंदुस्तान की सॉवरेनिटी को बचाने की ज़रूरत हो, वहाँ पर हिंदुस्तान की यूनिटी, इंटीग्रिटी और कंट्री की सेफ्टी की बचाने की ज़रूरत हो, ऐसे मौके पर ही आप Emergency को प्रोक्लेम कर सकते हैं। अब खुले तौर पर जहां पर डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम और Constitution खुद अगर हिंदुस्तान का खतरे में है तो उन्हें बचाने के लिए Emergency के प्रोविजंस आप लगा सकते हैं। अगर इंस्पिरेशन मैं कहूँ तो वेमार रिपब्लिक Constitution जो था जर्मनी का अर्स्टवेल, वहाँ से हमने ये Emergency का कॉन्सेप्ट और फंडामेंटल राइट्स जो सस्पेंड किए जाते हैं Emergency के टाइम में, ये सभी हमने वेमार रिपब्लिक जर्मनी से ही लिए हुए हैं। अब देखिए कितने टाइप ऑफ emergencies हैं। अब थ्री टाइप ऑफ emergencies हमें यहाँ पर बताए गए हैं। सबसे पहला National Emergency। अब इनके पर्पसेस भी अलग हैं और उनके प्रोक्लेम करने के तरीके भी, मैं आपको इन डिटेल सभी के बारे में बताऊंगा। सबसे पहला National Emergency, रफली मैं बता सकूं तो Article 352 of the Indian Constitution deals with National Emergency.
कॉन्स्टिट्यूशनल Emergency या फिर जिसे प्रेसिडेंट रूल भी कहा जाता है, article 356 of the Indian constitution, और financial emergency deals article 360 of the Indian constitution. ये तीनों आर्टिकल्स तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं आपसे रेकमेंड करूंगा कि आप इन्हें बाय हार्ट करके रख लें। तो आइए शुरुआत हम पहले National Emergency से करते हैं, जिसमें Article 352 में इसके बारे में दिया गया है। अब यहाँ पर क्लियरली Constitution में ही दिया गया है कि National Emergency जो है वो बिल्कुल डिक्लेयर की जा सकती है, लेकिन उसके पर्पसेस यहाँ पर बता रहा है कि ऑन the basis of या तो वॉर होना चाहिए एक दूसरे कंट्रीज के साथ जब झगड़ा, इंडिया पाकिस्तान, इंडिया चाइना का झगड़ा, एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, ऐसे टाइम में एक्सटर्नल अग्रेशन, कोई दूसरा कंट्री हमारे ऊपर इन्वेड करने के लिए आ रहा है या फिर हमारी टेरिटरी छीन रहा है। बेस्ट एग्जाम्पल 1962 में चाइना ने जो नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर में किया हुआ था वो दरअसल एक्सटर्नल अग्रेशन ही था। या फिर तीसरा आर्म्ड रेबेलियन। अब थोड़ा बहुत मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं, आर्म्ड रेबेलियन जो है वो जब हमारे खुद के नागरिक अपने हाथों में हथियार लेते हैं, ये पहले नहीं था, भारतीय राज्यांग में इसे दरअसल रिप्लेस किया गया था। पहले यहाँ पर इंटरनल डिस्टर्बेंस था, जिसके बिना पर श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने इंटरनल Emergency लगाई हुई थी। मैं आपको उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा। सो Constitution यहाँ पर एक टर्म इस्तेमाल करता है प्रोक्लेमेशन ऑफ Emergency, खासकर जब हम National Emergency की बात करते हैं। अब देखिए, जब वॉर या एक्सटर्नल अग्रेशन के बिना पर Emergency डिक्लेयर की जाती है तो हम उसे एक्सटर्नल Emergency कहेंगे, क्योंकि बाहरी तरफ से हमें यहाँ पर थ्रेट देखने को मिल रहा है। वही अगर हम इंटरनल Emergency की बात करें तो यहाँ पर आर्म्ड रेबेलियन होना चाहिए। अब देखिए, पहले ये आर्म्ड रेबेलियन नहीं था, पहले ये इंटरनल डिस्टर्बेंस वर्ड था, बहुत ही वेग सा टर्म था। अब कैसे आप डिस्टर्ब आप डिफाइन करोगे इंटरनल डिस्टर्बेंस को? मैं सरकार के खिलाफ या प्रधानमंत्री के खिलाफ कोई नारे लग रहा है लगा रहा है तो वहां पर आप Emergency लगाओगे क्या? बिल्कुल भी नहीं। सो जाहिर सी बात है कि जब श्रीमती इंदिरा गांधी जी की सरकार गिर चुकी हुई थी, जनता की सरकार आई, मोरारजी देसाई जी प्रधानमंत्री बने, तो forty fourth constitutional amendment act 1978 पास करके कई सारे इंपॉर्टेंट से चेंजेस किए गए थे और उनमें से एक यही था कि उस वेग स्टेटमेंट इंटरनल डिस्टर्बेंस को हटा के आर्म्ड रेबेलियन यहाँ पर लगाया गया था कि जब तक खुद देश के अंदर नागरिक जब हथियार नहीं उठाते या फिर कोई भी इंसर्जेंसी या सेपरेटिस्ट जैसा मूवमेंट यहाँ पर हथियारों के साथ नहीं चलता, तब तक हम इंटरनल Emergency नहीं लगा सकते। I hope कि ये चीज़ें आपको अब तक क्लैरिफाई हो चुकी हुई होंगी। सो 38 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1975 में श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने पास किया हुआ था, जिसके तहत उन्होंने पूरी तरीके से पावर पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव के हाथ में ही दिया कि भाई National Emergency जब डिक्लेयर की जाती है तो वो जुडिशियल रिव्यू से इम्यून होगी। अब आपको पता होगा कि केशवानंदा भारती का केस 1973 में आया हुआ था, जिसके बिना पर यह कहा गया कि पार्लियामेंट को और एग्जीक्यूटिव को बिल्कुल पावर है, खासकर पार्लियामेंट को वो किसी भी हिस्से को Constitution के चेंज कर सकते हैं, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं। और जुडिशियल रिव्यू भी one of the most important basic structure का ही हिस्सा है। Article 32 of the Indian Constitution के तहत supreme court, article 226 of Indian Constitution के तहत हाई कोर्ट अलग अलग रिट्स जारी करके जुडिशियल रिव्यू भी कर सकते हैं।
Ultimately protector of the constitutions की तरह वो रुके हुए हैं। सो, श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने क्या किया कि ये अमेंडमेंट पास करके उनसे वो अधिकार छीन लिया गया, लेकिन बाद में उनकी सरकार गिर गई और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के तहत जब मोरारजी देसाई जी की सरकार आई तो वापस से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स को उनका पावर दी दिया जा चुका हुआ था कि हाँ नेशनल emergencies भी जो है वो जुडिशियल रिव्यू के अंदर बिल्कुल आ सकते हैं। और इस बात को खुद सुप्रीम कोर्ट ने 1980 मिनर्वा मिल्स केस में रीइटरेट किया हुआ था और कहा कि भाई देखो अगर स्पेसिफिक सा ऐसा रीजन है Emergency डिक्लेयर करने का जो कि इरेलीवेंट फैक्ट्स पर है या फिर होली एक्सटर्नस है, कोई भी एक ना अनवैलिड रीजन यहाँ पर दिया गया है, because of that no doubt हम यहाँ पर जुडिशियल रिव्यू उसका कर सकते हैं। जो कुछ भी करेक्टिंग जो चार्जेस होंगे या फिर करेक्टिंग जो प्रोसेस होगा हम उसे ज़रूर फॉलो करेंगे। So Minerva Mills case has been one of the most important one as far as the national emergencies is also concerned, उसे भी जुडिशियल रिव्यू के अंडर ही लाया गया था। ठीक है, अच्छी बात है, ये सभी फैक्चुअल नॉलेज हमने मिला। असल प्रोसेस के पास अब हम आते हैं। कहा कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसे प्रोक्लेम करते हैं, प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट मंत्री जो है, दरअसल कैबिनेट जो है रिटर्न एडवाइस देता है। ये चीज़ भी मैं आपको बता दूं कि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के बाद यहाँ पर ये कंपलसरी रखा गया था कि Emergency प्रोक्लेमेशन का जो एडवाइस प्राइम मिनिस्टर और उनकी कैबिनेट देगी वो रिटर्न एडवाइस देना चाहिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। अब जैसा ही यहाँ पर अप्रूवल की बात आती है तो Emergency जो प्रोक्लेम किया जाता है वो इमीडिएटली अप्रूव किया जाना चाहिए by both the houses of the parliament. मान लो कि आज का दिन सिक्सटीन या सेवनटीन ऑफ फरवरी आप देख ले तो विद इन मंथ, वन मंथ आने वाले महीने सेवनटीन या सिक्सटीन मार्च के under you know within that only both the houses of the parliament, Rajya Sabha और लोकसभा दोनों को ही स्पेशल मेजोरिटी के साथ यहाँ पर इसे अप्रूव करना पड़ेगा, तभी उसे कंटिन्यू किया जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सी चीज़ है। हावेवर जब प्रोक्लेमेशन Emergency का किया जा रहा है, अगर लोकसभा नहीं है बैठक में, डिसॉल्व किया गया या फिर डिसोल्यूशन इट्स इस वन मंथ के टाइम फ्रेम में हो रहा है, जो एक प्रोक्लेमेशन ना ये करने के पहले, उसे एक्सेप्ट करने के पहले, अप्रूव करने के पहले, देन प्रोक्लेमेशन जो है थर्टी डेज के लिए सर्वाइव करेगा from the first sitting of the Lok Sabha. जब नई लोकसभा रिकॉन्स्टिट्यूट होगी या फिर जब उसका बैठक होगा, फर्स्ट थर्टी डेज के विद इन टाइम फ्रेम तक Emergency कंटिन्यू होगी, प्रोवाइडेड इसी मीन टाइम में राज्यसभा उसे अप्रूव करना पड़ेगा, क्योंकि राज्यसभा तो परमानेंट हाउस है, वो तो डिसॉल्व नहीं हो सकता। यानी कि घुमा फिरा कर बात यही कही जा रही है कि महज एग्जीक्यूटिव का अप्रूवल काफी नहीं है, आपको लेजिस्लेचर में एटलीस्ट राज्यसभा का तो परमिशन लेना पड़ेगा अगर लोकसभा बैठक में नहीं है। लेकिन अगर दोनों ही बैठक में है तो नो डाउट दोनों का ही अप्रूवल यहाँ पर चाहिए स्पेशल मेजोरिटी के साथ। और अगर दो हाउसेस स्पेशल मेजोरिटी के साथ इसे अप्रूव करते हैं तो Emergency फर्दर छह महीने के लिए एक्सटेंड किया जाएगी। तो इस तरीके से छह महीने छह महीने करते करते आप इनडेफिनेट पीरियड तक भी उसे पुश कर सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सी चीज़ है। सो National Emergency को आप इनडेफिनेट पीरियड तक पुश कर सकते हैं, गिवन फैक्ट दैट दोनों हाउसेस ऑफ द पार्लियामेंट इसे हर छह महीने में एक बार अप्रूव कर रहे हैं स्पेशल मेजोरिटी के साथ।
तभी जो है वो National Emergency कंटिन्यू होगी। अगर रिवोक करना हो, बंद कर देना हो तो क्या करेंगे, इसमें कोई भी झमेला ज़्यादातर नहीं है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बस एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास कर सकते हैं, एनी टाइम वो सब्सिक्वेंट प्रोक्लेमेशन देख के उसे रिवोक कर सकते हैं। और सच रिवोकेशन के लिए पार्लियामेंट का अप्रूवल ज़रूरी नहीं है, बस प्रेसिडेंट अगर ऑर्डर पास करेंगे तो काफ़ी होगा। सर अगर एग्जीक्यूटिव रेडी नहीं है, प्रधानमंत्री उनके कैबिनेट रेडी नहीं है, वो प्रेसिडेंट को रिवोक करने नहीं दे रहे हैं, अच्छी बात है, लोकसभा इकलौता काफ़ी है। अगर लोकसभा सिंपल मेजॉरिटी के साथ भी रिवोकेशन को पास करेगा, रिवोकेशन रेजोल्यूशन को पास करेगा कंटिन्यू करने से, डिसअप्रूव करने के करने के लिए, तो यहाँ पर भी National Emergency को ड्रॉप किया जाएगा। तो ये भी अधिकार लोकसभा के हाथ में दिया गया है। चलिए थोड़ा बहुत हम इफेक्ट्स के बारे में बात करते हैं कि जब National Emergency लगाई जाती है तो किस रेंज ऑफ वाइड इफेक्ट्स हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं, पॉलिटिकल सिस्टम पर जो इफेक्ट्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। सबसे पहला, सेंटर स्टेट्स के रिलेशंस पूरी तरीके से बिखर जाते हैं। अब देखिए, वैसे भी हम जब रैंडमली बात करते हैं इंडियन फेडरलिज्म के बारे में तो हम उसे क्वाज़ाई फेडरलिज्म कहते हैं या फिर यूनिटरी बायास के साथ कहते हैं, यानी कि सेंटर ही यहाँ पर बड़ा भाई है, ऑलरेडी स्टेट्स के ऊपर दबदबा सेंटर का है, लेकिन जब यहाँ पर Emergency लगाई जाती है तो पूरी तरीके से सेंटर और पावरफुल यहाँ पर बन जाता है। और यहाँ पर तीन अलग-अलग हेड्स के अंडर हम यहाँ पर पावर्स को डिस्कस कर सकते हैं। सबसे पहला एग्जीक्यूटिव पावर, सेंटर पूरी तरीके से एंटाइटल्ड यहाँ पर हो जाता है और डायरेक्शंस देता है स्टेट को, किसी भी मैटर में हो सकता है और स्टेट को उसे फॉलो करना ही पड़ेगा। लेजिस्लेटिव मैटर्स में भी यहाँ पर पार्लियामेंट को एम्पावर किया जाता है कि स्टेट सब्जेक्ट में जो कोई भी सब्जेक्ट पर वो चाहे तो लेजिस्लेट यहाँ पर कर सकते हैं, इसमें कोई भी शक और शुबा नहीं है। तीसरा, फाइनेंशियली से फाइनेंशियल से भी रिपरकशंस हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। या प्रेसिडेंट जो है वो मॉडिफाई कर सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्ट्रीब्यूशंस को, खासकर रेवेन्यूज जो सेंटर और स्टेट्स के बीच होते हैं। मान लेते हैं कि फाइनेंस कमीशन बिठाया गया है, उन्होंने कुछ अलग तौर पर एक फॉर्मूला दिया नेट प्रोसीड्स डिस्ट्रीब्यूट करने का, रेवेन्यू डिस्ट्रीब्यूट करने का, लेकिन जो कि Emergency लगाई गई है तो पावर यहाँ पर प्रेसिडेंट के हाथ में दिया गया है कि वो वहाँ पर भी ऊंच नीच कर सकते हैं। अब देखिए, मैं बार बार प्रेसिडेंट का नाम कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर असली प्लेयर जो है वो प्राइम मिनिस्टर और उनका कैबिनेट ही होगा, ये बात आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। लोकसभा और स्टेट असेंबलीज की भी जिंदगियों पर यहाँ पर इफेक्ट पड़ता है। अब देखिए, जो अपर हाउसेस हैं वो कंटिन्यूसली ना कंटिन्यूस बॉडीज ही हैं, वो डिसॉल्व नहीं हो सकते, लेकिन जो पॉपुलर बॉडीज हैं जहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव्स हमें देखने को मिलते हैं, चाहे वो लोकसभा हो या फिर स्टेट असेंबलीज, वहाँ पर हमें कहीं ना कहीं लाइफ का टेन्योर उनका एक्सटेंड होते हुए हम देख सकते हैं। तो लोकसभा की लाइफ जो है वो नॉर्मल टेन्योर से एक साल एट ए टाइम यहाँ पर एक्सटेंड हो सकती है, लेकिन उसे छः महीने से भी ज़्यादा एक्सटेंड नहीं कर सकते। हाउएवर अगर Emergency सीज होती है ऑपरेशन में, यानी कि Emergency के खत्म होने के विद इन सिक्स मंथ्स तक ही यहाँ पर एक्सटेंशन दिया जा सकता है। सिमिलरली पार्लियामेंट किसी भी स्टेट लेजिस्लेचर असेंबली का भी यहाँ पर टेन्योर इस तरीके से National Emergency के टाइम में to a maximum extent push कर सकता है for six months until emergency has ceased to operate. तो नॉर्मल कार्यकाल भी यहाँ पर डिपेंड करता है Emergency लगने पर।
फंडामेंटल राइट्स को लेकर भी यहाँ पर दबाव पड़ता है। ठीक है, क्लियरली यहाँ पर Constitution में दिया जा चुका हुआ है कि सभी फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो सस्पेंड होंगे। अगर सच बताएं तो फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड नहीं होते, उन्हें पूरी करने के जो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज है वो यहाँ पर you know immediately suspend किए जाते हैं। अब देखिए, जाहिर सी बात है कि article forty sorry forty fourth constitutional amendment act ने ये कहा कि जो Article 19 है वो तभी सस्पेंड किया जा सकता है जब National Emergency लगी हो on grounds of war and external aggression, not in the terms of armed rebellion, जो कि freedom of expression and speech आपको दिया गया है। वही जब हम बाकी के फंडामेंटल राइट्स की भी बात करते हैं तो प्रेसिडेंट के हाथ में ये पावर दिया गया है कि वो एक ऑर्डर पास कर सकते हैं जिसके तहत वो बता सकते हैं कि कितने टाइम के लिए कौन से कौन से फंडामेंटल राइट्स को यहाँ पर सस्पेंड किया जा सकता है। और साथ ही साथ वो ये भी ऑर्डर के द्वारा कह सकते हैं कि सिटीजन को अब राइट नहीं दिया जाएगा कि वो रेमेडियल मेजर्स के लिए फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स करने के लिए किसी भी कोर्ट के पास जाएं, यानी कि रेमेडियल मेजर्स को सस्पेंड किया जा सकता है, फंडामेंटल राइट्स को नहीं। सो इनडायरेक्टली वही चीज़ तो होगी कि जब रेमेडियल मेजर्स आपको नहीं मिले जाएंगे तो फंडामेंटल राइट्स आपको नहीं दिए जा रहे हैं, that is what actually it is. तो यहाँ पर उस सस्पेंशन को भी जो है ना वो पार्लियामेंट के आगे अप्रूवल के आगे आपको रखना पड़ेगा। लेकिन फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ने चंद पावर्स जो है वो दिए हुए थे, उनके तहत उन्होंने ये कहा कि प्रेसिडेंट कोई भी राइट फंडामेंटल राइट यहाँ पर सस्पेंड कर सकते हैं National Emergency के लगने पर, सिर्फ दो गारंटीड राइट्स Article 20 और 21 के तहत वो सस्पेंड नहीं कर सकते, बाकी के पूरे बिल्कुल सस्पेंड किए जा सकते हैं। कितने डिक्लेरेशंस अब तक हुए हैं? देखिए, अब तक तीन National Emergency के डिक्लेरेशंस हमने देखे हुए हैं। सबसे पहला जो था 1962 में जब चाइना हमारे ऊपर अग्रेशन कर रहा था, सो देर पहली बार हमने यहाँ पर प्रोक्लेम किया हुआ था National Emergency, और जनवरी 1968 तक भी वो कंटिन्यू हुआ। दूसरा Emergency 1971 बांग्लादेश लिबरेशन का वॉर जब हो रहा था, इंडो पाक वॉर, तो वहां पर हमने Emergency लगाई हुई थी और अभी वो कंटिन्यू ही हो रहा था कि तीसरी Emergency इंटरनल डिस्टर्बेंस के बिना पर श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने लगाई हुई थी जून 1975, और अल्टीमेटली मार्च 1977 में दोनों emergencies जो ऑलरेडी 1971 में थी उसको भी खत्म कर दिया गया, 1975 में जो इंटरनल डिस्टर्बेंस द्वारा लगाई गई थी उसे भी यहाँ पर खत्म कर दिया गया। सो ये National Emergency से रिलेटेड चीजें थी। थोड़ा बहुत प्रेसिडेंट रूल दूसरे टाइप ऑफ Emergency के बारे में डिस्कस करते हैं। So article 356 of the Indian constitution describes about this. लेकिन यहाँ पर दो आर्टिकल्स हैं जिनके बारे में क्लियरली अंडरस्टैंड करना जरूरी है। सबसे पहला Article 355। <clears throat> देखिए, Article 355 सिंपली ये बताता है कि सेंटर पर एक ड्यूटी रखी गई है कि वो ध्यान रखें कि स्टेट जगह गवर्नमेंट जो है या फिर स्टेट जो है वो Constitution के हिसाब से चल रहा है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल मिशनरी वहां पर सही चल रही है। ठीक है, ये Article 355। अगर सही नहीं चल रही है तो Article 356 उसकी रेमेडी बताता है। Article 356 कहता है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेल्यूर हमें स्टेट में देखने को मिलता है तो वहां पर सेंटर जो है प्रेसिडेंट रूल लगा सकती है, यानी कि प्रेसिडेंट के हाथ में भी यहाँ पर ये अथॉरिटीज दिए गए हैं कि किसी भी पार्ट किसी भी स्टेट में पर वो प्रेसिडेंट का रूल लगा सकते हैं। सो, यहाँ पर भी टू काइंड ऑफ हमें प्रेसिडेंट रूल्स देखने को मिलेंगे। एक है Article 356 के तहत जो कहता है कि प्रेसिडेंट इशू कर सकते हैं प्रोक्लेमेशन को, अगर वो सेटिस्फाई होंगे कि भाई सिचुएशन स्टेट गवर्नमेंट की ऐसी है कि वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन के प्रावधान के हिसाब से स्टेट मशीनरी चल नहीं रही है, तो वहाँ पर वो करेंगे। एक या तो गवर्नर का रिकमेंडेशन देना पड़ेगा या फिर दूसरा प्रेसिडेंट को लगना चाहिए कि हाँ वहाँ पर कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेलियर हो रहा है। अब प्रेसिडेंट को कब लगेगा कि कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो रही है? जब प्रेसिडेंट और कैबिनेट रिकमेंड करेंगे। और दूसरा Article 365 कहता है कि सेंटर दिए गए हुए गाइडलाइंस अगर स्टेट फॉलो नहीं करता, कंप्लाई उन्हें नहीं करता, तो वहां पर भी प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। छोटा एग्जाम्पल मैं अगर आपको दे दूं, मान लो कोविड में लॉकडाउन के टाइम फ्रेम में तमिलनाडु को यह कहा गया कि भाई लॉकडाउन लगाओ, अगर तमिलनाडु कहेगा कि मैं फॉलो नहीं करूंगा मेरी मर्जी, तो यहाँ पर भी प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। क्यों? क्योंकि Article 365 क्लियरली कहता है कि सेंटर के जो डायरेक्शंस हैं उन्हें कंप्लाई करने पड़ेंगे, उन्हें फॉलो करना पड़ेगा। पार्लियामेंट्री अप्रूवल इसके लिए भी बहुत ही ज़रूरी है, दोनों हाउसेस पार्लियामेंट्री अप्रूवल इसे देना पड़ेगा from the date of issue. Two months time frame यहाँ पर हमें दिया गया है। अगर लोकसभा सेटिंग में नहीं है तो विद इन वन मंथ जब लोकसभा सेटिंग में आएगा तो लोकसभा को अप्रूव करना पड़ेगा, लेकिन within that mean time Rajya Sabha को यहाँ पर अप्रूवल्स देने ही पड़ेंगे। मैक्सिमम कितने टाइम फ्रेम तक हम यहाँ पर पुश कर सकते हैं? देखिए वैसे तो सिक्स सिक्स मंथ्स कर करके इसे आप पुश कर सकते हैं, मैक्सिमम तीन साल के लिए यहाँ पर विथ अप्रूवल ऑफ पार्लियामेंट आप इसे for every six months renew करके पुश कर सकते हैं। लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक रिपोर्ट देता है कि भाई वहाँ पर इलेक्शंस नहीं किए जा सकते, तो यहाँ पर इंडेफिनाइट इंडेफिनाइट पीरियड के लिए भी पुश किया जा सकता है। लेकिन कई सारे ऐसे कमिटीज आए, उन्होंने रिकमेंड दिया कि भाई आप ना रफली इसे जैसा चाहे वैसा आप Article 356 का इस्तेमाल मत किया करो, ये फेडरलिज्म पर बहुत ही नेगेटिव सा इफेक्ट दिखाएगा। अब यहाँ पर भी सिमिलर श्रीमती इंदिरा गांधी जी की सरकार ने थर्टी एट्थ अमेंडमेंट एक्ट लाया हुआ था, जिसके तहत प्रेसिडेंट को यहाँ पर पूरी तरीके से पावर्स दिए गए थे और किसी भी कोर्ट में ऑन एनी ग्राउंड चैलेंज नहीं किया जा सकता प्रेसिडेंट रूल को। लेकिन बाद में फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 के तहत ये पावर फिर से जुडिशरी को रिस्टोर किया गया था कि भाई जुडिशियल रिव्यू के अंडर ही आता है प्रेसिडेंट रूल भी। अब तक सौ से भी ज्यादा बार प्रेसिडेंट रूल अलग अलग स्टेट्स में लगाया जा चुका हुआ है। Financial Emergency की खास बात यह है कि आज तक या अब तक एक बार भी Financial Emergency इंडिया में नहीं लगाई गई। इवन 1991 में जब फाइनेंशियल क्राइसिस से हम गुजर रहे थे, इकोनॉमिक क्राइसिस, तब भी हमने Financial Emergency नहीं लगाई हुई थी। एक ही यहाँ पर इंपॉर्टेंट सा आर्टिकल है, दैट इज Article 360। तो जब कभी भी इंडिया के फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को थ्रेट हो, इंडिया के क्रेडिट को थ्रेट हो, या फिर किसी भी टेरिटरी पे इसी तरीके के इश्यूज से थ्रेटन हो रही है, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यहाँ पर प्रोक्लेम कर सकते हैं। यहाँ पर भी अप्रूवल बहुत ही जरूरी है पार्लियामेंट का, बोथ द हाउसेस यहाँ पर अप्रूव करना पड़ेगा within two months. National emergency है तो वन मंथ, प्रेसिडेंट रूल है या फिर Financial Emergency है तो विद इन टू मंथ्स। <coughs> उन्हें अप्रूव करना पड़ेगा from the date of issue. वही अगर लोकसभा यहाँ पर नहीं है तो राज्यसभा उसका अप्रूवल दे सकता है, लेकिन लोकसभा के बैठक होने के विद इन थर्टी डेज लोकसभा को भी इसे अप्रूव करना बहुत ही जरूरी है। एक बार अगर पार्लियामेंट इसे अप्रूव करता है बोथ द हाउसेस, तो Financial Emergency टिल, अ, रिवोक होने तक उसे इंडेफिनेटली कंटिन्यू किया जा सकता है। और रिवोक करने के लिए फिर पार्लियामेंट के पास जाने की जरूरत नहीं है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बस एक ऑर्डर पास कर सकते हैं। बहुत सारे इफेक्ट्स भी Financial Emergency को लेकर हम डिस्कस कर सकते हैं। सबसे पहला, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो यूनियन की है वो स्टेट के फाइनेंशियल मैटर्स में आ जाएगी। यूनियन डिक्टेट करेगा। अब यहाँ पर थ्रू गवर्नमेंट को, गवर्नर को बिठा के हम यहाँ पर, अ, डायरेक्शंस दे सकते हैं, या फिर डायरेक्टली वहाँ की सरकार को भी डायरेक्शंस दे सकते हैं। सैलरीज और अलाउंस में भी डिडक्शन हो सकता है स्टेट सर्विसेज में जो कोई भी है। मनी बिल्स जो फाइनेंशियल बिल्स वगैरह होते हैं स्टेट की, वो कंसिडरेशन के लिए पार प्रेसिडेंट के रख, रख दिया जा सकता है, रिजर्व किया जा सकता है, गवर्नर को ये अधिकार दिया गया है। और साथ ही साथ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ये रिडक्शन भी कर सकते हैं अलग-अलग सेंट्रल गवर्नमेंट के स-, सर्विसेज के भी सैलरीज वगैरह, अलाउंसेस वगैरह, और इवन सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के सैलरीज वगैरह को भी रुका दिया जा सकता है। यानी कि फाइनेंशियल प्रोप्राइटरी का कंट्रोल पूरी तरीके से यूनियन के हाथ में आता है। अब कई सारे क्रिटिसिज्म्स भी हमें Emergency के प्रोविजंस पर देखने को मिलते हैं। देखिए, पॉजिटिव पॉइंट्स तो कई ज़्यादा हैं कि भाई इंडिया की सॉवरेनिटी को, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को, यूनिटी को बचाने के लिए Emergency का इस्तेमाल करते हैं। अ, जब कभी भी इंसर्जेंसी मूवमेंट, सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स होते हैं तो उन्हें टैकल करने के लिए Emergency बिल्कुल लगाई जा सकती है। अब उसके क्रिटिसिज्म्स भी ऐसे हैं कि सबसे पहली चीज़ तो फेडरल कैरेक्टर यहाँ पर पूरी तरीके से इंडियन यूनियन का चला जाएगा। देखिए, ऑलरेडी हम कंप्लेन करते हैं कि यूनिटरी बयास के साथ इंडियन फेडरेशन काम करता है। वैसे में अगर Emergency की बात करें तो पूरे के पूरे पावर्स अब सेंटर के ही हाथ में है। दूसरा, स्टेट जो है वो literally under the power of union executive या यूनियन लेजिस्लेचर जाएँगे। एग्जीक्यूटिव हो या फिर लेजिस्लेचर हो, पार्लियामेंट और सेंटर ही यहाँ पर दबदबा अपना कायम करेगा और पूरी तरीके से उन्हीं के हाथ में सभी पार्ट्स होंगे। प्रेसिडेंट एक डिक्टेटर की तरह यहाँ पर काम करेंगे। अब देखिए, प्रेसिडेंट को backbone no doubt prime minister और कैबिनेट ही है, उनका एडवाइस ही है, लेकिन यहाँ पर गवर्नर्स की मदद से डायरेक्टली प्रेसिडेंट यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाते हैं। तो पॉपुलरली इलेक्टेड जो सरकारें हैं, डेमोक्रेटिक इलेक्टेड जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, उनका यहाँ पर मीनिंगलेस एक रोल हो जाएगा। फाइनेंशियल ऑटोनॉमी स्टेट की जो पूरी तरीके से नलिफाई की जाएगी, क्योंकि सेंटर के हाथ में ही सब कुछ फाइनेंशियल प्रोप्राइटरी होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट सा जो इफेक्ट हम कह सकते हैं, इस fundamental rights will become meaningless. The very remedial measure, heart and soul of Indian Constitution, जो कि Article 32 है, उसी को यहाँ पर सस्पेंड किया जाता है। So that becomes meaningless when it comes to the very fundamental rights. तो ये चंद इंपॉर्टेंट सी चीज़ें थी आपको फाइनेंशियल सॉरी Emergency के बारे में जाननी थी। आई होप कि आपके पूरे डाउट्स क्लैरिफाई हो चुके होंगे। सो वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूँ कि SSB Crack Exams के पास एसएसबी इंटरव्यू से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। We also provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior 10 is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my lecture. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSB crack exams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।